तो हम बात करेंगे दिसंबर मंथ के जो सेकंड वीक वाले Current Affairs हैं वो। महीने में मैं दो वीडियो बनाता हूँ Geography और Environment के Current Affairs के लिए। पहला वीडियो आपको जो है स्टार्टिंग में मिलता है वीक के, और अभी जो है आपको मिल गया ये सेकंड वीक का। अब जनवरी के फर्स्ट वीक में मैंने आपको लास्ट दिसंबर का डाल दिया था वो वीडियो, उसको ज़रूर देख लेना। ये Playlist को या तो आप एक काम करो, सेव ही कर लो ताकि आपको पुराने और आने वाले वीडियो सब मिलते जाएँ, ठीक है। शुरू करेंगे। केरला में जो व्यक्ति हैं शेख हसन खान, उनके द्वारा माउंट विंसन पर जो है चढ़ाई की गई थी। अब यहाँ पर सवाल इस पर्वत का है, तो माउंट विंसन कहाँ पर है ये अपने को पता होना चाहिए। तो विंसन मैसिफ कई बार हम लोग पढ़ते हैं, विंसन मैसिफ ये पर्वत अंटार्कटिका का है और this is the highest peak जिसको आप कह सकते हो अफ्रीका मतलब अंटार्कटिका कॉन्टिनेंट का, मतलब वर्ल्ड देखा ही होगा आपने। और एकदम नीचे अपन लोग पढ़ते हैं साउथ में, ये साउथ पोल के पास वाला जो कॉन्टिनेंट है उसके बारे में, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर आप इरेबस पर्वत भी याद रख सकते हो। इरेबस माउंटेन जो है, E R E B U S, Erebus mountain, ये यहाँ का एक्टिव वॉल्केनो है, सक्रिय ज्वालामुखी है, जी हाँ, तो उसको आप लोग याद रख सकते हो। एक लैम्बर्ट ग्लेशियर बहुत आता है एग्जाम में, न्यूज़ में पूछा रह पूछ सकता है वो, तो लैम्बर्ट वगैरह भी के बारे में पढ़ सकते हो आप। तो विंसन हाईएस्ट माउंटेन हो गया जिसके बारे में बात करा था, and this is the part of Sentinel range जो है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भाई ये रेंज कहाँ पर है, क्योंकि अब एक काफ़ी बड़ा अचीवमेंट है भारत के पास, तो कम से कम एग्ज़ाम में आप लोग याद रख सकते हो कि ये जो है पूछा जा सकता है। इसके बाद में एल्सवर्थ माउंटेन के बारे में भी पूछे, डायरेक्ट सवाल भी पूछ सकता है वो, तो ये भी आप लोग एटलीस्ट एक बात तो कम से कम रखना, इतनी न्यूज़ में था तो ये, ठीक है। Now coming to the next part, एक इन्फॉर्मेशन है आप सभी लर्नर्स के लिए कि जो फाउंडेशन बैच है Unacademy पर बारह महीने का, आपको उसके साथ फ्री एक्सटेंशन भी मिल रहा है। कंप्लीट आप अपनी UPSC की तैयारी कर सकते हैं। इंडिया के जो टॉप educators हैं, सारे सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स हैं, जी एस सी सेट की complete preparation, live classes, recorded sessions, उसके साथ में आप टेस्ट सीरीज भी ले सकते हैं और पूरे नोट्स, पावर पॉइंट्स और Current Affairs का पूरा support, doubt clearing session, mentorship वगैरह सारी चीज़ according to the subscription plan आप ले सकते हैं। जनवरी उन्नीस से जो है नए बैच प्रारंभ हो रहे हैं और स्पेशली फाउंडेशन बैच के लिए, तो आप अभी भी तैयारी, क्योंकि इतना समय हमें वैसे भी लग जाता है, तो instead of wasting the time in कि भाई थोड़ा जो है यहाँ वहाँ हम समय बिता लेते हैं, अभी तो कॉलेज में है तो हम फिर ये काम कर लेते हैं, वो कर लेते हैं, उसके बाद पढ़ लेंगे, फिर टाइम बहुत चला जाता है, तो आप वो कर सकते हैं। ऑफर वैसे आप लोगों के लिए बहुत कुछ अवेलेबल है कि बारह महीने का कोई भी आप सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं तो हर सब्सक्रिप्शन में कुछ ना कुछ एक्सटेंशन है। कोड मेरा सबको पता है S G Y T one zero, इसका आपको कर लेना है इस्तेमाल, जी हाँ, ठीक है। बहुत बढ़िया न्यूज़ है, मतलब मैं मैं भी जब पढ़ रहा था तो मुझे बड़ा अच्छा लगा कि ये एक तो आ, मतलब विश्वास करने में थोड़ा सा लगेगा कि अरे यार ऐसे कैसे, लेकिन ध्यान रखना बहुत अच्छी चीज़ है ये। क्वेश्चन आएगा इस बार, ध्यान रखना कैमल्स को लेकर।
हर बार हम सुनते हैं कि यूएन ने पल्सेस का ईयर घोषित किया है, डिकेड घोषित किया है, तो कहीं जो है बायोडाइवर्सिटी का किया है। अब लो भाई साहब, इंटरनेशनल ईयर ऑफ कैमलिड्स, क्या कैमलिड्स, कैमल ऊँट, ऊँट की तरफ आप चले जा रहे हो, तो ये कैमलिड्स के बारे में पूछा जा सकता है। तो यूनाइटेड नेशन ने 2024 को जो इंटरनेशनल ईयर ऑफ कैमलिड्स बोला है, उसके बाद में डिस्कशन हुए हैं इस बात के कि भाई जो है कैमलिड्स का बहुत बड़ा एक इम्पोर्टेंस है पूरे वर्ल्ड में। तो बेसिक जनरल पूछा जा सकता है कि भाई ये कैमलिड्स के अंदर कौन-कौन आते हैं, तो जैसे कैमल्स आते हैं, लामाज है, एल्पकाज है, उसके बाद में गुआनकोज हैं, फिर विसुनास हैं। ये सारे नाम एक दो बार ज़रा पढ़ पढ़ के चले जाना एग्ज़ाम में, ऐसे पहली बार ही आते हैं एग्ज़ाम में, फिर हम करते हैं पता नहीं पेपर कहाँ से निकाल दिया, पर कॉन्टेक्स्ट निकालने बैठोगे तो फिर कनेक्ट होता है कि अरे यार कुछ ना कुछ तो संबंध रहा था किसी चीज़ से। सो प्लीज़ हो सके तो इनको पढ़ना है आपको। उसके बाद में आ, एक तरह से आप कह सकते हो कि ओल्ड वर्ल्ड कैमेलिड्स भी होते हैं और एक न्यू वर्ल्ड कैमेलिड्स भी होते हैं, दो इनके ग्रुप होते हैं। ओल्ड कैमेलिड्स में जो सेंट्रल एशिया हुए, नॉर्दर्न अफ्रीका हुए, जो ट्रू कैमल्स आप जनरली कहते हो, जो वन हम्ड कैमल है या जो हमारे यहाँ आसपास जो देखते हैं, या टू हम्ड कैमल, अब हम मतलब जो आपने पीठ के ऊपर उनका वो देखा होगा, तो वो जो हम्प है उसके अकॉर्डिंग उसकी, उसको देख के हम लोग उसके नाम रख दिए। अब नए वर्ल्ड में अब ये आजकल उनको लामाज, ठीक है, अल्पकाज और गुआनकोज और जो विसुनाज होते हैं उनको हम लोग कह सकते हैं। तो ये थोड़ा सा इनको भी आप लोग बेसिक इसका आइडिया याद रखना, ठीक है। एक क्वेश्चन यहाँ से भी तुम कर सकते हो कि नॉर्थ सी में कॉन्टेक्स्ट अलग है, उत्तरी सागर में पहले तो ये बताओ कहाँ है, तो उसके लिए तुम्हें यूरोप जाना पड़ेगा, तो वहाँ मिलेगा तुम्हें नॉर्थ सी। नॉर्थ सी में जैसे ही आप जाओगे तो वहाँ पर पूछ सकता है कि कौन-कौन से देश नॉर्थ सी से लगे होते हैं। तो दिख रहा है अपने को डेनमार्क दिखाई दे रहा है, नॉर्वे दिखाई दे रहा है, तो कहीं यूके दिखाई दे रहा है, तो नीदरलैंड दिखाई दे रहा है, तो बेल्जियम दिखाई दे रहा है। कम से कम इतना तो अपने को पता होना चाहिए। ये क्वेश्चन जो है अच्छे से पढ़ लेना, ऐसे आ सकते हैं, यूके, फ्रांस, नीदरलैंड, डेनमार्क, नॉर्वे, ठीक है। रॉस सागर के बारे में पूछा जा सकता है एग्जाम में आपसे कि रॉस सागर कहाँ है, तो भैया ये अंटार्कटिका है आपके जीवन में। अंटार्कटिका के बाद में <clears throat> ये अंटार्कटिक पेनिनसुला, मतलब इधर आप जाऊंगा मैं तो अपने को उधर साउथ अमेरिका मिल जाएगा, तो उसके इधर रॉस सागर मिलेगा, उसी के पास रॉस आइस शेल्फ भी देखने को मिलता है, ठीक है। तो रॉस सागर पूछ ले वो। आ, इसके बाद में जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि इरेबस पूछ सकता है, विंसन मैसिफ पूछ सकता है, ये सब अंटार्कटिका आजकल वैसे भी काफ़ी न्यूज़ में रह रहा है, तो थोड़ा पढ़ के जाना है अपने को। इसके बाद में उत्तराखंड में जो बिनसार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, पहले तो यही क्वेश्चन आ गया कि कहाँ पर कौन सी है, ये अच्छे से शरीर में चले जानी चाहिए आपके कि बिनसार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर मिलेगी। सो बिनसार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में पहली बार टाइगर को ऐसा देखा गया, तो अच्छी चीज़ है मतलब। तो बिनसार जो है ये आपको अल्मोड़ा जो रीजन है कुमाऊँ क्षेत्र उत्तराखंड का, वहाँ मिलेगा, ठीक है। बिंदेश्वर महादेव टेम्पल के नाम से मतलब ये उससे संबंध सीधा रखता है। उसके बाद में यहाँ पर आपको नो डाउट अलग अलग नंदा देवी, नंदा कोट, अलग केदारनाथ, ये आसपास के क्षेत्रों में आपको यहाँ से मतलब दिख जाते हैं। तो ये बेसिक है, थोड़ा सा पढ़ के रखना। इसके बाद में बाबल मंडेव पर ज़्यादा यदि हम लोग रिलाय करते हैं तो हो सकता है कि आगे जाके यदि ट्रेड रूट की समस्या आई तो बहुत समस्या हो सकती है, तो इसके अल्टरनेट भी हमें निकालने पड़ेंगे। बाबल मंडे मतलब इसके लिए तुम्हें जाना पड़ेगा कहाँ पर, तो इसके लिए तुम्हें जाना पड़ेगा, सबसे मेन चीज़ है सऊदी अरब में, यमन दिखाई दे रहा होगा जी सर। सो यमन में जैसे ही आप जाओगे तो वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा यमन। अब यमन मतलब एशिया में, और ये अफ्रीका है पूरा, मतलब यहाँ आप अफ्रीका है जैसे मान लीजिए, तो ये इधर इस पॉइंट पे आपको दिखाई देगा। तो बाबल मंडेब स्ट्रेट एक्चुअल में गल्फ ऑफ एडन और लाल सागर को कनेक्ट करता है, ये भी याद रखना है अपने को, ठीक है। और यमन और इधर कंट्री है जिबूती आपकी, जिबूती, जिबूती डी जे यू, जी हाँ, ओ यू, ठीक है। तो जिबूती को याद रख सकते हो, D G J I B O, ये वाला जिबूती, पर तुम तो डी जे याद कर लो, जल्दी याद हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर इसका ऐसा मानना है कि इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस है ही इसका काफ़ी ज़्यादा, और अपने आप में गल्फ ऑफ एडन और इंडियन ओशियन को ये कनेक्ट करके और आगे लाल सागर तक तुम इसको कनेक्ट कर सकते हो। सारी चीज़ें अपन लोग पढ़ चुके हैं, सब कुछ अपन लोगों ने डिस्कस कर ही लिया है, ठीक है। अब इनका मानना यह है कि भैया इसको अभी जो है इसके अलावा भी हमें आसपास की कंट्रीज से उस तरह का संबंध बना के रखना चाहिए, क्योंकि कई बार यदि मान लो ये बंद हुआ फॉर एग्जांपल, तो पूरा ट्रेड हमारा इम्पैक्ट नहीं करना होगा, मतलब इम्पैक्ट ना कर जाए। इसीलिए बाबल मंडेव पर ज़्यादा एक तरह से, तो इसलिए लिखा गया है देखो न्यूज़ की स्टार्टिंग में कि India needs to work on finding alternate trade routes in the sea as the heavy reliance on the Bab el Mandeb Strait, a key route crossing to the Red Sea, the Lal Sagar में जाना है, उधर सिनाई पेनिनसुला में जाना है, तो आपको अल्टरनेट ट्रेड जो है रूट्स भी निकालने पड़ेंगे भाई, एक पर आप डिपेंडेंट नहीं रह सकते। नाउ आर्कटिक रीजन में बड़ा ग्लो देखने को मिला, पर ये ऑरोरा नहीं था, तो क्या था, तो ये पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड्स थे। तो एक चीज़ तो आपको क्लियर होना चाहिए कि पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड्स, या जिसे हम नेक्रियस क्लाउड्स भी कहते हैं, या मदर ऑफ पर्ल भी बोला जाता है, तो उनका जो एक तरह से कलर वगैरह का जो संबंध है उसके अकॉर्डिंग हम कह रहे हैं, पर बनते कैसे हैं, क्या है ये, तो याद रखना इसमें जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आ सकता है कि पोलर एरिया में मिलते हैं, पहली बात पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड जो होते हैं, और नॉर्मल क्लाउड के ऊपर ही आपको देखने को मिलेंगे, मतलब ऐसे एकदम नीचे ज़मीन से नहीं लगेंगे रहेंगे, ऊपर ही है, फॉग जैसी कंडीशन नहीं है मतलब। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, इसमें स्मॉलर आइस पार्टिकल्स भी होते हैं, ठीक है, आइस पार्टिकल्स भी अपने को देखने को मिलेगा इसमें, इस चीज़ को जो है याद रखना। अक्सर ये क्लाउड्स को जब भी ग्लोबल वार्मिंग के दौरान मतलब या जब भी ओजोन डिप्लीशन के बारे में बात करते हैं उस दौरान इसका ज़रूर अक्सर बोला जाता है, क्योंकि ये क्लाउड्स जो हैं जब आसमान में ऊपर पोलर रीजन में जो ओजोन लेयर है <clears throat> वो जब डिस्ट्रॉय हो रही होती है, या ओ थ्री में आपको सबको पता है कि ओजोन को हम ओ थ्री करते हैं, तो इसमें जो ओ टू और ओ है तो इसमें एक ऑक्सीजन जो है वो इस क्लाउड में जो एक तरह से आइस क्रिस्टल्स होते हैं, जी हाँ, या अब इसमें जो है एक तरह से आप ये भी कह सकते हो कि आइस क्रिस्टल के अंदर जो नाइट्रिक एसिड वगैरह मिलता है उसमें आप ये बोल सकते हो कि वो इनसे रिएक्ट करके ओजोन डिप्लीशन में काफ़ी ज़्यादा जो है इसका रोल प्ले करता है। तो ये जब भी ओजोन को लेकर न्यूज़ आएगी ना, तब आपको जो है ये चीज़ अक्सर देखने को मिलेगी। अब इसमें एक चीज़ बात आपको ये भी याद रखना है कि जब क्वेश्चन पूछे वो आपसे, तो अपने को बस ये याद रखना है कि भैया पोलर रीजन में पाया जाता है, स्मॉलर आइस पार्टिकल्स भी देखने को मिलते हैं, ठीक है। और तीसरी इंपॉर्टेंट बात कि कल को कोई पूछे ओजोन डिप्लीशन में इसका असर देखने को मिलता है क्या? जी हाँ बिल्कुल, ओजोन डिप्लीशन में इनका रोल है। दो से तीन बातें याद रखना, ठीक है। रेड टाइड करके एक टर्म आजकल न्यूज़ में बना रहता है, तो ये पुडुचेरी के आसपास जो है आपको देखना पड़ेगा। पुडुचेरी आप चले तो गए, आप देख भी लिया आपने। अब भैया यहाँ पर रेड टाइड क्यों है, क्या है, तो याद रखना लाल रंग उसका इसलिए दिख रहा है एल्गल ब्लूम के कारण। एल्गल ब्लूम शैवाल का कलर है, इसलिए ये चीज़ हुई है, ठीक है। तो ओवर ग्रोथ हो जाती है जब उसकी, तो वो पानी जो है वो लाल हो जाता है। अब ये कैसे हो गया, कहाँ से आ गया, तो वो एल्गल एल्गी का ग्रोथ कब होती है, जब उसको उतना न्यूट्रिशन मिल रहा हो। तो farming, factory, sewage treatment plants, ठीक है, अलग अलग क्षेत्रों से पानी बह के आ जाना। अब वो फिर धीरे धीरे जब समुद्र के आसपास पहुंच जा रहा होता है तो बस फिर एल्गल ब्लूम होता है, एकदम लाल रंग का आपको दिखाई देता है। तो रेड टाइड वगैरह भी ये वर्ड यूज़ कर सकते हैं, कई बार ये पहले भी मैंने पढ़ाया हुआ है आपको। मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के द्वारा पाट मित्र एप्लीकेशन यूज़ किया गया है, तो अब मतलब लॉन्च किया गया है, तो किसके लिए इतना तो कम से कम पता हो, तो भाई दे आर रिलेटेड विद, जी हाँ, तो ये सब सारे इस तरह के एप्लीकेशन याद रखना भैया। Jute, jute, jute corporation of India से संबंधित क्वेश्चन भी आ सकता है, यस। बाकी ये जो पाट मित्र है ये याद रखना, मोबाइल एप्लीकेशन डेवलप किया गया है जूट कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा। इसमें हम लोग बात करना चाह रहे हैं, इन्फॉर्मेशन देना चाह रहे हैं, मिनिमम सपोर्ट प्राइसेस जो भी है जूट फार्मर्स को छः भाषा में आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद में बहुत सारे फंक्शन इसके मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट देने के उसमें हैं। जूट कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के बारे में पढ़ लो, 1971 ईयर याद रखना, मिनिमम सपोर्ट प्राइस देने का काम कर रहा है। उसके साथ में जो है यदि जूट क्रॉप को बेहतर करना, उनके जो मतलब आसपास के उन रीजन का डेवलपमेंट वगैरह, मतलब रीजन इन द सेंस कि जूट को लेकर जो जूट ग्रोअर्स जो हैं उनको अवेयरनेस और ये सारी चीज़ों का जिम्मेदारी इनकी है। मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के अंतर्गत आता है ये, आपको याद रखना है। उसके बाद में भारत में वेस्ट बंगाल ले लो, बिहार ले लो, असम ले लो, मेघालय ले लो, त्रिपुरा ले लो, उड़ीसा ले लो, आंध्र प्रदेश ले लो। इस स्टेटमेंट से आपको ये समझ में आता है कि नॉर्थ ईस्ट में भी जूट का बोलबाला है भाई साहब, तो इस चीज़ को अपने को ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट एक सवाल आप लोग का इंतजार कर रहा है भाई, मुकुर्ती नेशनल पार्क कहाँ है? तो मुकुर्ती नेशनल पार्क सीधा सवाल आएगा। देखो एक मृगावनी होता है, एक मुकुर्ती होता है। मृगावनी तो आप लोग मुझे कॉमेंट में बताएंगे, कॉमेंट में।
जी सर कमेंट में बताओगे। और मुकुर्ती के बाद में आप मेरे को एक चीज़ ये भी बताना है आप लोगों को कि मृगावनी तो हो गया, मुकुर्ती भी हो गया, अब मुकुर्ती टाइगर रिजर्व है कि नहीं? अब ये तो चलो ठीक है कि भाई नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व में आप लोग बता दोगे, अच्छी बात है, लेकिन आपको अच्छा दूसरी बात नीलगिरी तहर, नीलगिरी तहर मतलब गोट जैसी देखी होगी आप लोगों ने, जी हाँ, तो उसका ये घर है सर। अब एक काम और कर लो, आपकी नीलगिरी तहर की कोई मेरे को स्टेटस बता सकते हो, आई यू सी एन कौन सा है इसका? जी हाँ, सो बड़ी ही इम्पोर्टेंट ये टॉपिक है, एटलीस्ट मतलब हर बार एक देखा आप, कभी भी आप पुराने पेपर देखना और उसमें ये इस तरह के आप जब भी देखोगे national park wild life sanctuary दक्षिण भारत से स्पेशली ये वाले रीजन में है, जिसको नहीं हम कहते हैं साउथ वाले, अक्सर आपको देखने को मिलेंगे। सो इस चीज़ को जो है थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखना, भूलना नहीं है, ठीक है। आ, इसके बाद इसमें जो है नीलगिरी वाले क्षेत्र में मुकुर्ती नाम जो रखा है वो पर्वत के नाम से भी है, बेसिक आप याद रख सकते हो। उसके बाद में नीलगिरी तहर नेशनल पार्क भी बोला जाता था इसको, तो ठीक है, मतलब अच्छे से पढ़ लीजिएगा, भूलना नहीं है। मुकुर्ती नेशनल पार्क, मृगावनी और मुकुर्ती में कंफ्यूज हो जाते हैं हम लोग। शोला पर्वत के क्षेत्र मतलब शोलाज भी वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। By the way where is Salton Sea? अच्छा सवाल है सर ये, बहुत बढ़िया। सेल्टॉन सी कहाँ मिलेगा? सेल्टॉन, जल्दी बताओ। तो इसके लिए आपको वर्ल्ड में जाना पड़ेगा, और वर्ल्ड में जाओगे तो कहाँ जाओगे? नॉर्थ अमेरिका में चले जाएंगे सर, नॉर्थ अमेरिका, जी हाँ, कैलिफोर्निया में जाना पड़ेगा। कैलिफोर्निया में ऑलरेडी हम लोकल विंड पढ़ते हैं, पता है क्या किसी को आपको? यस यस यस, बिल्कुल। चलिए ठीक है, तो यहाँ तक तो अपने को समझ में आ गया। अब सेल्टॉन सी को जब भी हम लोग देखेंगे तो सेल्टॉन सी में याद रखना है अपने को कि एक सलाइन लेक है। अब वहाँ पर क्या मिल गया? लिथियम डिपॉजिट्स मिल गया अपने को। लिथियम डिपॉजिट्स में एक चीज़ अपने को ये याद रखनी है, सबसे इंपॉर्टेंट बात, कि ये एकदम समुद्र के किनारे आपको ऐसे देखने को नहीं मिल रहा है, पहली चीज़ तो है। मतलब इसके जब आप लोकेशन देखोगे तो ये बिल्कुल यहाँ पर आपको दिखाई देगा ही, समुद्र मतलब ओशन से कनेक्टेड ऐसा डायरेक्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो एक लेक है ये, ठीक है, ध्यान रखना, भूलना नहीं है। और यूएसए में ये भी याद रख सकते हो, बड़ी मात्रा में लिथियम डिपॉजिट्स, लिथियम रिजर्व्स जो है यहाँ पर इनको देखने को मिले। यूएसए वगैरह का भी जो है क्वेश्चन आ सकता है कि कहाँ पर है डायरेक्ट, ठीक है। इसके बाद में बाकी तो लिथियम का आज जो है बड़े स्तर पर जो यूज़ हो रहा है या बढ़ती उसकी जो डिमांड है वो तो आपको पता ही है कि क्या कहानी है उसकी अपने आप में। सो महत्वपूर्ण है काफ़ी ज़्यादा ये। इसके बाद में इसके एप्लीकेशन पार्ट पे हमेशा पढ़ के जाओ, एग्ज़ाम में वो लोग पूछते रहते हैं कि भाई लिथियम का जो है अक्सर यूज़ जो है कहाँ पर देखने को मिल सकता है। सो खैर कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक तो जो है इसके बाद में मतलब रिचार्जेबल बैटरीज वगैरह जब भी आप पढ़ लो तो ये तो मतलब आप मुझे लगता है पूरी प्रिपरेशन करते टाइम ये सब पढ़ ही रहे हो आप लोग। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे। <clears throat> अब जब भी बात करेंगे हम लोग वेनेजुएला की, तो एक दो चीज़ें एक्स्ट्रा पढ़ जाना यार। हुआ ये है कि ब्रिटिश के वॉरशिप्स जो हैं गुयाना के आसपास आए थे, तो थोड़ा बॉर्डरिंग डिस्प्यूट हो गया वेनेजुएला के साथ में, और क्या वी मतलब वेनेजुएला। तो अब इसमें ये क्वेश्चन आ सकता है, जो भी डिस्प्यूटेड प्लेस आता है ना वो एक्चुअल में न्यूज़ में आपको मिलेगा कि जो एसेक्यूबो रीजन जो है वो कहाँ पर है, एसेक्यूबो रीजन कहाँ का है। अब एक्चुअल में ये भी ऑयल एनरिच्ड एरियाज़ हैं, तो ये डायरेक्ट पूछ सकता है वो आपसे कि भाई वेनेजुएला का संबंध है, ठीक है। तो ध्यान रहे, भूलना नहीं है। अब इसमें क्या है, वेनेजुएला कहता है ये एसेक्यूबो की वेनेजुएला क्लेम कर रहा होता है, तो ये और शायद में आपके साइड में आपको दिखाई देगा गुयाना, जी सर बिल्कुल पड़ोसी जिसको हम कह सकते हैं। अब इसमें यह है कि एक क्लेम करता है ये मेरा है और दूसरे की समस्या जो है वो ये कहता है कि भैया ये मेरा है। अब दिक्कत क्या है कि ऑयल प्रोड्यूसिंग एरियाज हैं तो कंपेरेटिवली उतना ही ज़्यादा जो है काफ़ी ज़्यादा डिस्प्यूट है। तो एक चीज़ क्या है कि जैसे ब्रिटिशर्स के वॉरशिप चले गए इन सपोर्ट, तो फिर नॉर्मली वहाँ की कंपेरेटिवली जो लड़ाई है वो थोड़ी सी और टेंशन्स बढ़ गए थे। सो गुयाना और वेनेजुएला के बीच का बाउंड्री डिस्प्यूट अच्छे से याद रखना, और ये कब से चला रहा है वही ब्रिटिश और स्पेनिश टाइम से ही। जी हाँ, तो एक क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि भाई एसेक्यूबो रीजन जो है वो आ, किन दो देशों के बीच की लड़ाई है, तो गुयाना और वेनेजुएला की है, पड़ोसी पड़ोसी लड़ लिए। रॉयल बंगाल टाइगर भाई साहब न्योरा वैली, न्योरा वैली में देखने को मिला है। Where is Neora valley? Neo Singh, याद करो वेस्ट बंगाल में पढ़ते हैं हम लोग, न्योरा वैली नेशनल पार्क में देखने को मिला है, अच्छी बात है, नहीं तो आप वहाँ बुक्सा ही पढ़ते थे, सुंदरबन ही पढ़ते थे, हम न्योरा वैली तक जा रहा है, मतलब अपनी प्रेजेंस को बढ़ा रहे हैं ये लोग। बाय द वे ये अच्छे से याद रखना, सिक्किम भूटान के एक्सटेंशंस की तरफ भी जाता है ये। और आप ये कह सकते हो कि वेस्ट बंगाल का कंपेरेटिवली बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है ये। और बाकी तो टेम्परेट फॉरेस्ट भी मिलेगा, थोड़ा ठंडा क्षेत्र भी है, ब्रॉड लीव्स भी है, इक्वेटोरियल रीजन भी है, और रोडोडेंड्रॉन तक भी मिल जाएगा, मतलब हाइट पर झाड़ियों वाले फूल। जी सर, मिक्स्ड टाइप का वेजिटेशन आपको देखने को मिलेगा। बाकी तो ये पढ़ लेना रेड पांडा हिमालयन तैर, जो हिमालय की स्पीशीज, अब क्योंकि पहाड़ी क्षेत्र है, पर्वतीय रीजन, तो आपको वहाँ देखने को मिल ही जाएगा। Coming to the next bird, भैया संजय गांधी नेशनल पार्क में नया बर्ड स्पीशीज मिली, तो मैं बस ये चाह रहा हूँ कि ग्रे फ्रैंकोलिन, ये वर्ड याद रखना कि ये बर्ड है, इतना तो कम से कम पढ़ लेना आप लोग। फ्रैंकोलिन लीस्ट कंसर्न है हालांकि, बट एटलीस्ट अपने को पता होना चाहिए, इंडियन सब कॉन्टिनेंट ईरान के क्षेत्रों में देखने को मिलता है अपने को ये। संजय गांधी नेशनल पार्क में मिलेगा ये, महाराष्ट्र में जाना है आपको, ठीक है, ये ऑलरेडी हम लोग पहले काफ़ी बार डिस्कस कर चुके हैं। अब इसके बाद में बारी आती है आ, Sohagi Barwa wild life sanctuary के बारे में। सोहागी बरवा जो है, अच्छा मेरी आज आवाज़ थोड़ी आपको ऊपर नीचे लग रही होगी, पर एक क्या एक तो थोड़ा मैं कोई ट्रैवल करके आया हूँ कल रात को, तो थोड़ा लेट हो गया था मैं, पर अब आज वीडियो देना भी था, इस वीक में काफ़ी लेट हो जाते, तो मैंने थोड़ा सा जो है तो थोड़ा आवाज़ वगैरह कम ज़्यादा हो तो थोड़ा मैनेज कर लीजिएगा आज। Thank you. Sohagi Barwa wild life sanctuary कहाँ है? तो वो उत्तर प्रदेश में है, इस चीज़ को याद रखना है। और ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है नो डाउट उत्तर प्रदेश की इतना पढ़ लो तो ये आपका काम हो जाएगा। नेपाल और उधर बिहार वाल्मीकि टाइगर रिजर्व से लगी हुई है ये, तो नेपाल बिहार का आसपास का याद रखना है। गंडक, लिटिल गंडक, प्यास, रोहिणी रिवर के आसपास के बेसिन्स आपको देखने को मिल जाएंगे, तो इस चीज़ को याद रखना है आपको। नाउ, um, एक फ्रोज़न रिवर न्यूज़ में रही है, uh, कोलियमा रिवर करके। कोलियमा रिवर कहाँ है? तो रशिया में है, कामचाटका के नॉर्थ में, तो याद रखना Kolyma river is in Russia. Next one, earthworms जो हैं वो क्या होते हैं? तो अर्थवर्क्स सब सहारन रीजन में अफ्रीका में मिलने वाले ये जीव जंतु पाए जाते हैं। अब ये क्या है, तो उनके सर्वाइवल पर थोड़ा सवाल आ रहा है क्लाइमेट चेंज चेंज के चलते, तो क्वेश्चन आ सकता है कि अर्थवर्क्स जो होते हैं, अर्थ पिग जिसे हम कहते हैं, ये पिग की तरह ही दिखाई देते हैं, उसके बॉडी और स्नाउट को देखोगे आप लोग तो। कॉमन एंसिस्टर्स जो है उनके एलिफेंट गोल्डन मोल्स में देखा जाता है। नॉक्टर्नल एनिमल्स होते हैं, मतलब मोस्टली एक्टिव रात में देखने को मिलते हैं और अकेले ही रहते हैं बिल्कुल। और, अ, एटलीस्ट आप इसको देख लो, लीस्ट कंसर्न इसका कंजर्वेशन स्टेटस है, बट ये क्लाइमेट चेंज के तहत इनके सर्वाइवल को लेकर भी सवाल आ रहा है, ठीक है। उसके बाद में ऐसे ही एक यूरेशियन अटर भी है जो पहली बार देखने को मिला है। तो ऑटर वगैरह जो ये भी हम लोगों ने कई बार इनकी इमेजेस देखी हैं, बट ज़्यादा इतना काम का नहीं था, ऊपर वाला एक स्पीशीज़ ये ज़्यादा काम की, इसको थोड़ा सा आप लोग पढ़ लीजिएगा। चिनार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जहरीला तथ्य है भाई, कहाँ मिलता है? केरला में, इतना कम से कम याद रखें आप, वेस्टर्न घाट वाले एरियाज़ हैं। उसके बाद में, आ, ये आप कह सकते हो कि नॉर्मली, मतलब इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखना कि जब भी एराविकुलम नेशनल पार्क के बारे में बात करोगे या इंदिरा गांधी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में बात करोगे तो उसके आसपास के क्षेत्रों में देखने को मिलता है चिनार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है। इसमें हालांकि इसकी लोकेशन भी है यहाँ पर, बिल्कुल दक्षिण में आपको देखने को मिलेगी। सो अच्छे से इसको याद रखें। ऐसे ही हम लोग उधर, अ, मुकुर्ती वगैरह भी पढ़ चुके हैं, उनको भी याद रखना। नेक्स्ट एक कीवर्ड है Geography का, पढ़ लो, टाइडल बोर। जब भी जब टाइड आ रही होती है तो किसी रिवर, अ, के माउथ तक की जब ये लहरें पहुंच जा रही होती है तो एक wall of water that surges up river with the advancing high tides. Tide ऊपर की तरफ आती है तो नदी की तरफ जब ये बढ़ता हुआ जो जल है ये एक टाइडल बोर की प्र-, मतलब प्रक्रिया को दर्शाता है, ठीक है।
तो ये दिसंबर के कुछ काम के Current Affairs थे भाई, इनको पढ़ लीजिएगा। और ये फाउंडेशन बैच 19 जनवरी से प्रारंभ हो रहे हैं यार, ज्वाइन करो इनको और इंडिया के बेस्ट एजुकेटर से आप लर्निंग ले सकते हो। अपनी कॉलेज वगैरह की पढ़ाई के साथ इसको अभी से आप अपनी तैयारी शुरू कर दो बढ़िया से, तो आपका सिलेबस टाइम से कवर हो जाए। ये सब्सक्रिप्शंस के ऑफर हैं आप लोगों के लिए और 13 जनवरी तक ये ऑफर एंड हो जाएगा। ये कोड आप मेरा यूज़ करो SGYT10 for the discount, ठीक है। चलो मिलते हैं अगले सेशन में, थैंक यू।